Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको Trellis Frame के डिज़ाइन, Construction, एप्लीकेशन और एडवांटेज के बारे में डिटेल में बताऊंगा। अब फ्रेंड्स, जब भी किसी मोटरसाइकिल को मैन्युफैक्चर और डिज़ाइन किया जाता है तो इंजन की कैपेसिटी और मोटरसाइकिल के वेट के हिसाब से Chassis frame को डिज़ाइन किया जाता है और उसे सिलेक्ट किया जाता है, क्योंकि जो Chassis frame होता है उसके ऊपर में इंजन का वेट, मोटरसाइकिल का बॉडी का वेट, फ्यूल टैंक का वेट, इलेक्ट्रिकल्स का वेट, इसके साथ ही राइडर का वेट और राइडर के पीछे बैठे हुए पिलियन का वेट, ये सब कुछ वेट जो होता है वो फ्रेम के ऊपर में ही आता है। इसलिए फ्रेम को बहुत ही सही ढंग से चुनना बहुत ज़रूरी होता है। अब फ्रेंड्स, इन जनरल जो मोटरसाइकिल्स होते हैं, चाहे वो कम सीसी के मोटरसाइकिल हो चाहे ज़्यादा सीसी के मोटरसाइकिल होते हैं, सब में टोटल छः तरह के फ्रेम का यूज़ किया जाता है। और आज की इस वीडियो में हम Trellis Frame की बात करेंगे जो कि डिज़ाइन, Construction और लुक वाइज सबसे अट्रैक्टिव और सबसे ज़्यादा मजबूत फ्रेम होता है। फ्रेंड्स, अगर आप बाकी के फ्रेम के बारे में जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अब फ्रेंड, जो Trellis फ्रेम्स होता है वहाँ पे स्मॉल स्ट्रेट ट्यूब्स का यूज़ किया जाता है और ये जो ट्यूब्स होते हैं वो स्टील और एल्यूमिनियम के बने हुए होते हैं। फ्रेंड्स, Trellis Frame को बनाने के लिए इन स्मॉल ट्यूब्स को कैंटिलीवर मेथड के थ्रू ट्रायंगल के शेप में ज्वाइंट किया जाता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख भी रहे हो, आपको दिखाई दे रहा होगा कैसे ट्यूब का जो ज्वाइंट है वो एक ट्रायंगुलर का शेप बना रहा है। अब फ्रेंड्स, ये जो ट्रायंगल का शेप है वो इस Trellis Frame को स्ट्रेंथ और स्टिफनेस प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से ये हाई लोड को आसानी से कैरी कर पाता है। उसके अलावा फ्रेंड्स, जो Trellis Frame के डिज़ाइन में जो ट्रायंगल का शेप है उससे ये भी होता है कि जो ओवरऑल फ्रेम है वहाँ पे लोड का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो इवन होता है। ऐसा नहीं होता कि आगे के फ्रेम में ज़्यादा लोड हो, पीछे कम लोड हो। टोटल जो Trellis Frame का जितना भी बॉडी है वहाँ पे जो लोड का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो इवन होता है। Trellis Frame मोटरसाइकिल के स्टीयरिंग हेड को swing-arm पिवट से डायरेक्टली जोड़ता है। इसके साथ ही इस तरह के फ्रेम के Construction की वजह से जो इस तरह का मोटरसाइकिल होता है वहां पे फ्रेम के नीचे में इंजन को फिट करने के लिए स्पेस बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल होता है, इसलिए यहाँ पे हाई सीसी का इंजन आसानी से फिट हो जाता है और इस तरह के फ्रेम के वजह से ही इस तरह के जो इंजन है उनका मेंटेनेंस और सर्विस का जो काम है वो आसानी से हो पाता है। Friends, trellis frame lighter material का बना हुआ होता है, जिसके वजह से जो Trellis Frame का ओवरऑल वेट होता है वो हल्का होता है। अब फ्रेंड्स, अगर हम लोग एक 400 सीसी इंजन वाले मोटरसाइकिल का एग्जांपल लें तो अगर उस मोटरसाइकिल में Trellis Frame लगा हुआ होगा तो उस मोटरसाइकिल का जो ओवरऑल वेट होगा वो 130 केजी के आसपास होगा। वहीं दूसरी तरफ अगर उस मोटरसाइकिल में कोई दूसरा फ्रेम लगा हुआ होगा तो उस मोटरसाइकिल का वेट 140 से 145 केजी तक चला जाएगा।
तो इस तरह से Trellis Frame जो होता है वो मोटरसाइकिल के ओवरऑल वेट को कम कर देता है, जिसके वजह से इस तरह के फ्रेम वाले मोटरसाइकिल का जो पावर टू वेट रेशियो है वो बेहतर हो जाता है। वहीं इस तरह के मोटरसाइकिल का जो स्टेबिलिटी है वो बेहतर हो जाता है, हैंडलिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाता है और हाई स्पीड में इस तरह के मोटरसाइकिल को हैंडल कर पाना आसान हो पाता है। फ्रेंड्स, इसलिए जो आज के टाइम पे के टी एम, डुकाटी इस तरह की जो कंपनी है वो अपने मोटरसाइकिल में Trellis Frame का यूज़ करती है। तो फ्रेंड्स, ये था Trellis Frame. बाकी के फ्रेम्स के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो, इंटरेस्टिंग लगा हो, तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.